हलो दोस्तों मैं हूँ ट्रेवल डूट हसन और आज के इस वीडियो में हम बात करेगे भारत का गहना कहे जाने वाले मनीपूर की ये भारत के सबसे खुबसरों जगाओं में से है यहां आके आपको ऐसा लगता है जैसे आप जन्नत में आ गया हो उचे उचे पाहड और उनके बीच में बहती न दिया गहने जंगल और वन्य जीवन बहुत ही आकरशित और मन महुक लगता है लेकिन सबसे खास चीज जो इस जगा को दिल्चस्प बनाती है वो यहां के बहुत ही सच्चे, सरल और खुश मजाज लोग आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहूगा हो सकता है यहां के कुछ शब्दों का उच्चारन में गलत करूँ अगर आपको मेरी किसी विबाद से ठेस पहुचती है तो उसके लिए मैं आपको तहे दिल से माफी मागना चाहूगा और कोशिश करूगा कि यह हर शब्द का सही उच्चारन कर सको तो चलिए जानते हैं मनीपूर के दस सबसे खुबसुरा जगाओं की बारे में नमबर दस चुरा चंदपूर चुरा चंदपूर मनीपूर का दूसरा सबसे बड़ा शहर है इसको लमका के नाम से भी जाना जाता है यह शहर जितना उन्नत है उतना ही सुन्धर भी यहां आपको बांध, स्कूल, संग्राले, इतियाती देखने को मिलेगे चुरा चंदपूर कई सारे जन्जातियों का घर है जिन्नोंने मिलकर इसे बनाया है आप यहां आकर यहां के जन्जीवन का आनद ले सकते हैं यहां की कुछ मुख्य आकरशन है लियामारम जन्ना अपने आप में एक खास जगा है यहां की सुन्दरता देखने के लिए दुनिया भर से लोग यहां पर आते हैं यहां सिर्फ एक नहीं बलकि तीन बहत खुबसूर जन्ने हैं यह जन्ने जितने विशाल है उतने ही मनमोग भी इसे देखकर हर कोई हक्का बक्कर रह जाता है यह मनिपूर की खास जगाओं में से एक है डुजुको घाटी मनिपूर की सबसे लुभावनी और आश्चर यह जन्नक स्थानों में से एक है यहां की खुबसूरती बेहत बनमोग है इस घाटी में आकर ऐसा लगता है जैसे जन्डत में कदम रख लिया हो डुजुको घाटी में एक खास तरह का फूल देखने को मिलता है जिसका नाम इसी घाटी के नाम पे डुजुको लिली रखा गया है यह फूल आपको सिर्फ इसी घाटी में मिलेगा डुजुको घाटी मनीपूर और नागलेंड की सीमा पर इस्तित है यह घाटी सच मुच खुआबों की दुनिया है यहां की कुछ मुखी आकरशन है जाफपू पीक, ट्रेकिंग ट्रेल्स और डुजुको लिली नमबर साथ थोईबल थोईबल मनीपूर के प्रसित स्थानों में से एक है थोईबल को ट्रेकिंग परडाइस के नाम से भी जाना जाता है यह जगा अपने खुबसूरा वादियों के लिए बहुत मशूर है थोईबल उन लोगों के लिए बहुत अच्छी जगा है जो प्रकति के करीब रहना पसंद करते है यहां की खुबसूरा जीले और नदिया यहां के वातावरन में चार चांसी लगा देती है आप यहां आकर यहां के गिरामिन जीवन का भी लुट्व उठा सकते है यहां के कुछ मुक्य आकरशन है पीपल्स म्यूजियम, इमफाल रिवल, वेथू लेक, कॉंग्जॉम वार मिमोरियल और यहां का बजार नमबर छे, चंदेल चंदेल मनीपूर का प्रवेश दुआर है यह जगा प्रकति के गोध में समाई हुई है चंदेल मनीपूर के सबसे लोगप्रिय और अद्भू जगाव में से एक है यह जगा ट्रेकिंग के लिए बहुत अच्छी है यहां के हरे भरे परिसर में अक्सर आपको कहीं सारे जानवर और पक्षिय देखने को मिल जाएगे यहां के कुछ मुक्य आकरशन है यंगो, पॉकपी, लोकचाओ, वाइड लाइफ सेंचुरी नमबर पांच उक्रूल उक्रूल अपने खुबसूरत वादियों के लिए जाना जाता है यहां के प्रकतिक सुन्दरत आपके मन को शान्त और आपको मंत्रमुक्त कर देगी यहां की चाय के भगीचे इस जगा की खुबसूरती को और भी बड़ा देते है और ट्रेकिंग के दिवानों के लिए तो उक्रूल बहुत ही अच्छी जगा साबित होती है यहां के कुछ मुक्य आकरशनों में से निल्लाइ टी स्टेट, काचो फुंग लेक, खांकुई केव और खायंग पीक नमबर चार एंड्रो एंड्रो इंड्रो इंफाल के पास बसा एक छोटा सा गाओं है यहां के मिट्टी के बरतनों के कला बेजोड है जो यहां के आकरशनों का मुक्य के अंदर भी है यहां की कला पूरे प्रदेश में जानी जाती है इस जगा की कला जितनी प्रक्यात है उतना ही घेरा इस कला का इतिहास है एंड्रो ग्रामशंग मुजियम में जाकर आपको इस कला के इतिहास का अंदाज़ा हो जाएगा इस म्यूजियम में यहां के पारंपरगत, मटके एवं बर्तनों का प्रदर्शन किया जाता है यहां आने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से मार्ज के बीच होगा सेनपती बहुत ही साधरन और सुन्दर जगा है यहां का 80% हिस्सा जंगल से घिरा हुआ है और बाकी बच्चे हुए हिस्सों में ग्रामिनों ने अपना बसे रबसाया है यहां की वादिया बेहत लुभावनी है यहां कर आप वन्य जीवन को करीब से देख सकते है यहां के प्रकरती आपको इस कदर छू जाएगी कि आपको यह जगा हमेशे याद आएगी यहां पर आप ग्रामिन जीवन का भी लुट्फ उठा सकते है तो अगर आपको सरल जीवन पसंद है तो यह जगा आपके दिल को जरू छू जाएगी लोक्टक जील भारत देश की सबसे बड़ी ताजे पानी की जील है यह जील इमफाल से 50 किलोमेटर के दूरी पर इमफाल की घाटी में इस्ते थे लोक्टक जील इस राजे के सभी नदियो नालो का घर है यह जील और सेंद्रा आइलेंड मिलकर एसी बेचोड घुपसूरत रजना करते हैं जिसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता सेंद्रा द्रीप जेवी कचरे यानी ओर्गनिक वेज से बना है इस जील में कई और ऐसे द्रिप भी है यहां का सन्राइज बेहती खुपसूरत होता है जिसे आपको कभी मिस नहीं करना चाहिए नमबर एक इमफाल इमफाल एक बहुती आकरशक स्थान है आद्भूत प्रकरतिक सौंदरिये और परिदेशिये के साथ यहां का इतियाज भी बेहत रुवांचक है द्रितिये विश्व युद के दोरान हुई इमफाल के लड़ाई का यहां इस्थल इतियाज के पन्नों में अपनी जगा आज भी बना का रखा है यहां का इतियाज और प्रकरतिक सौंदरिये दोनों ही मिलकर इस जगा को बेहत खास बनाते है यहां के कुछ मुख्या आकर्शन है आईने मिमोरियल मनिपूर स्टेट मूसियम कांगला फोर्ट लंग्था बल वार सेमिट्रीस मनिपूर जोलोजिकल गार्डन्स केबूल लंजाव नैशनल पार्क दोस्तों मनिपूर हिंदूस्तान की एक बहुत ही खुबसूरत जगा है जिसको हम कभी-कभी नजर अंदास कर जाते हैं यह उन जगाव में से एक है जो आपको अपने अंदर जाकने में मदद करेगी और आप खुद को और अच्छे से पहचान पाओगे दोस्तों अगर आप मनिपूर जा रहा है तो इसके भी पड़ोसी राज्ये नागलेंड या मिजोरम का भी टूर ज़रूर करे जिसके लिए हमने वीडियो बनाई हुए जिसे आप देख सकते हैं तो ये ती कुछ बात है मनिपूर की खुबसूरत जगाओ के लाज़ दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पे देख रहा है तो पेज को फोलो करना ना भूले तो मिलते हैं अगली वीडियो पे थैंक्यू